पूरे हो नहीं हमारे जो है अपना इनको पैचान देऊ को शुजया था सुजया था सिंभी को कि वह थोड़ी से वादें सबको पूदा में जोड़ना पराबर पदा निता लाइफ में क्या टारगेट यह वह बता ने ताब भी बस सेवा करनी है वह नहीं देना है वह बहुत अच्छा रहता रहना जी बोरा जामनगर से कितना है पत्तामद आज सभी की परिक्सा आए अन्मूट हो जाओ प्रणाम गुरुजी प्रणाम गुरुजी प्रणाम गुरुजी प्रणाम अलो हाँ बोलो अवाज आवे चे गुरुजी अवा देख्दम आवे चे जालो हाँ प्रणाम किरों आद्म मैं आटेख्या स्रुजाए बहुत हया चै़ करवा जाने के प्रणाम असुरम्हल्यार करें पुजाबिन साथे भी वाद थाई घरी बदीवाद तो बहुत मजावें तो एक वाद करों करियें तो हमें के एनर्जी वाद यहीं लागेज मने इतले अपनों सेंटर जे हाँ नजीक चे दूर से तमाह करें ती नजीक चे पर जामना करें लोको जोड़ाना थी भूब बदा जामने कर्मा बदाने वातों तो करिये जी पड़ावे कोई ना थी यहीं यहीं तो बदू रस ना थी लेता है जो एक गाता सम्ड़ाओ पर ही सम्ड़ाओ सो आजे आम तो हूँ अलपसुरुत्रव उपर रोज ध्यान करूँ जो लेली साथ चक्रा उपर हूँ अलपसुरुत्रव उपर करूँ जो अतिया रहें चलो ही सम्ड़ाओ आजे अलपसुत्रुत्रवतां परिहां सधाम वद्भक्ति रेव मुखरी गुरुते बलान्माम यत्पो की लह की लमधाम धुरंग विरोटी तच्छार जूत कलिकानी करई कहे तो रुदी मंत्र बन खरो जो साथे ना रुदी मंत्र ना थी कर दी अतिया रेखाली हूं गाथा श्रीकोजे लेख भक्तामर तिखाई शाई ने पर छी चालो करी ते उप सरस्टुडेंटों माताची या गाथा एकन पावर्भू करी ना खरीलो अराबची आपने मेक्सीमम फ अपरे जो सामुई का भूजा बेन तमने सिख्वार लूचे अने ये वीस तारिक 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 अपरे लायो सरस्पति साथना सिविर करवानी चे अने नची कर देखे लेनो पूटों ने बुदू तो मैने मुख़ी देजो इन बदू तमने करिया अप्से ओके लो प्रव अप्से अच्छा बेन अप्से अच्छा बेन बोलो जी पोलो केंचो बसे कि अच्छा प्सूंदर प्सूंदर आपनी बल्टे बिकूब एक्टम वेमरेबल रही अच्छा हाँ चालूच छू सेवा आपो जों ना बद्धाने जोडवानू काम कर्यूशे अत्यारे सपना बेन अने बीजा बद्धा पन घणा आपड़ामा जॉइन्ट थाया छे लोगों ने जाइन अनुस्ठान वी से जे पन मड़े छे बद्धाने काउचू क्या सांबढ़वा आपन सांपड़ों पेस्बूक पर पन अने गरना बद्धा जॉइन थाया छे बद्धा बने आज जोड़ी तमने दावने जराकू बक्तामर हाजी आके आकू हाँ हाँ बहुत बद्धा सभी लोगों आज जोड़ी एकम सीथा तट्टार बेट्टे हुए आखे बंद दिव्य साधना से आपके अनंत कर्मों का अक्षय हो विशिष्ट गरकार के पुन्य कर्म का उपारजन हो और यही पुन्य कर्म उपारजन है तू सामूही कुर्चा का निर्मान करने है तू विश्व भर के दुनिया भर के सारे साधक जूड़ चुके हैं और सारे साधकों क कि दिव्य सक्यों के माध्यम से हम सबी लोग वित्रदम सादना वित्रदम भक्ती कर रहे हैं जानधाए SS और इसी को आगे बढ़ाते हुए सिर्व भक्टामर आराधना नहीं, भक्टामर से आप आपके जीवन का प्रबंधन कैसे करें, जीवन को सुखमाई, सांतिमाई कैसे बनाएं, इसकी अंपूरी जो गनान दारा है, भाव दारा है, उसको देख रहे हैं, समझ रहे हैं, सबी लोग बन के अंदर सिद्धम का सुबह में प्रत्येक वेक्टी भक्तामर का जाप करो, चीन चीज़ आप लिख लीजिए, सुबह के अंदर प्रत्येक वेक्टी भक्तामर सोत्र का जाप कीजिए, सेकंड नमबर के अंदर भक्तामर का प्रसाद बनाएं, जितने भी मैलाएं हैं, और जब भी आप भोजन ब तो जब भी जितनी भी महिलाएं हैं वो सारी महिला जब भी रसोई कर रहे हैं तो रसोई करते समय तोड़े थोड़ी काथा जो भी गाथा आपको आती हो गानी है गुलगुनानी है और गुलगुनाते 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 ही आपको रसोई बनानी है जितने में लोग बिजनेस करने हैं पुरूस लोग हमारे साथ में जुड़े हैं तो भक्तामर की 26 भी गाथा पुन्य लक्समी प्रचूर लक्समी को प्राप्त करने के लिए भक्तामर के साथ में व्याफार करना है कि जो पेशा घर में आए को सद कारिय के अंदर उस पेशे को आप अनुभव कर सके तो जीवन को सुखमाई सांतिमाई बनाने वाली फोर्मूला क्या है आपको 21 चीजे करनी पड़ेगी जीवन का प् प्रबंदन वाला बनना पड़ेगा तो पहले नंबर के अंदर प्रचेक व्यक्ति के घर में उच्चतम जो साहित क्या है बढ़िया से बढ़िया साहित क्या आपके घर में होना चाहिए तो कि स्वास्त वर्दक साहित क्या आईवेदिक सास्तर की किताबे घर में होनी चाहि स्वास्ते किन-किन चीज़ों से बिगड़ता है वो चीज़े आपको ज्यान में वोने चाहिए प्राण चिकित्सा विगनाद प्राणायाम के बारे में भी आपके घर में कुछ न कुछ साहिक्या क्योंकि रोगों को भगाने में सर्वस्रेष्ट चीज़ कोई भी है तो प्रा प्राण की भोजन करना आनिवारिया है तो पारिवारी जीवन चलाने के लिए दरेक प्रक्रिया आनिवारिया है तो चोथे नंबर का पुष्टक हमारे घर में आरादना उनीचे बुद्धी को स्मरण सक्टी को केसे बढ़ाए उनके जितनी भी रहमेड़ी है अभी अगले दो महिने एपरिल महिना मे महिना और जूल महिना ये दो महिने तक लगातार स्मरण सक्की केसे बढ़े डिप्रेशन के जितने B केसी से उस केसे हैं आको इसको कुछ को से हैं गुझे पेट की तकलिप है पत्दापड सख करके हिक अपने ुद की डाइरी बना लेना है जो मैं आपको बोलता हूं कि डाइरी गोल्डल करने उसके अंदर तो हमें जरूरी आसन कौन-कौन से हैं हमें जरूरी प्राणयाम कौन-कौन से हैं और सदको रोज सुवह में मिनिममं तीन से दस पत्ते तुल्सी के सेवन करने चाहिए तुल्सी के पत्ते पहलू सुगते जाते नर्या जब तक आपका सरीर स्वस्त नहीं है जब तक कुछ भी संभव नहीं है तो तुल्सी के जो बहामंगलतारी प्रभाव है और बारंबार बारंबार आज ये भक्टामर साधना सिखने वाले प्रत्येक वेट्की आ आप सभी लोग को ही नूर हो आप सभी लोग दिभियात्मा हो अप सभी लोग अधिनाद पर आत्मा के वंसे और उनके लिए खास भ्यास में ये करना है कि बिना औुसदी से काया कलप के से करे दबा लेकर दुनिया भर में आगी के जो हमारे अभी हमारे जो की काफी सारे सेशन खतम हो रहे हैं और सेशन खतम होने के बाद मिरेकल सेशन किसी को डाइबिटी से किसी को कैंसर उनको केसे प्योर करें रोगमुक्ती अभियान स्वस्थता अभियान का सुबारम करने जा रहे तो उसके अंदर खास-खास-खास घरेलूची किस्सा क्या है? पंच तत्व से कैसे आप जितनी भी महिला है नीव रिप्लेश्मेंट कराना नहीं चाहती है, दिचन का दुखावा दर्थ बखाम करना चाहती है, तो रोज सुबह में कुले पेर, जो भी लोग घर के अंतर चप पल पे fabrics करके चलते हैं, उनके बोरी में पृुठी गत्वा अंबेलेंस रहता है. तो यदि आप स्तिरता जाते हो पुट्वी गत्व को बेलेंस रखना चाहते हो तो पंच गत्व को कैसे आप कर सकते हो लंबे समय पहले दीचे मैंने आपको सिखाया है कि हमें कम से कम सो साल पूरा जिन्दगी जीना है तिर्गकाल के लिए क्योंकि आप जैसे अच्छे लोग सप्टी दूद का सेवन खास करें बहुत सारे लोग दूद नहीं पीते हैं हर साधग को दूद पीना चाहिए जो भी लोग दूद मेई पीते उनको ज्याधा चाहिए ने सरा 7 करना है उन्हुज प्रभाम को आगे जाकर करके समझना decía और समझाना है बूद एक प्रकार की बेलेंस दिर्ग समय मुझे पुरा स्वस्त का के साथ लंबे आयूसे में जीना है आगे का जो बहुत बड़ा प्रभाव है नेत्र रोगों की प्राकुरूतिक किसा अभी अभी लगातार डेड़ साल से जो हमारा चल रहा है लोग डाउन इसके कारण लंबे समय से लोग हमें सबसे ज्यादा काम आखों के उपर करना पड़ेगा आखों को पावर्फूल बनाना है कि कौन सी गाता है और 15 दिन बीस दिन में कैसे चो चोटे-चोटे खीरे के टुकड़े कखड़ी के टुकड़े आखों को घुलाब चट डालना है आख जितनी पावर्फूल होगी उतना जबरजस्त आपको रिजल्ट मिलेगा साथ-साथ में देखिए जैन दर्मा ये कहता है कि बहुत सारे लोग पंद्वूल नहीं खाते हैं बहुत सारे लोग रात्री बोजन नहीं करते हैं लेकिन जब तक आप नियम नहीं लेते हैं तो उसका फॉल आपको नहीं मिलता जैसे आपको में आगे बढ़ना है तो उसके लिए एक और रिशेस रूप से जानना पड़ेगा लिए उन्नती का मूल मंत्र है ब्रह्माचरिय मनखी स्तिरिता आप जितने भी पवित्र दिनों में पालते हो तो उनका संकल्ग ले लेना है पाल रोगों की चिकित्सा और निरोग जीवन का राजमार्ग आपने इतना सारा सिखा दो पन्ने में चार पन्ने में आपके समाज की डिरेक्टरी बाहर निकल रहे आपके समाज का मेगेजिन बाहर निकल रहा है तो निरोग जीवन का राजमार्ग क्या हो सकता है आपकी द्र और आपको कबज याद के आरादक कभी भी जीवन में प्रगती नहीं प्राप्त कर सकते हैं तो कबज याद के लिए पेट की समस्या के लिए जैसा सटर्मि गाता है तो के उसके लिए कबज याद को कैसे रोके और कबज याद उनको ही होती है छो अपनी बात प्रोपर रूप से दूसरे को नहीं बता सकते है या कोई ऐसी बात है कि जो पेट के अंदर आ गई है किसे ने आपको ताना मार दिया है और वो आपके दिमाग से निकल ही नहीं रहा है तो उसका सीधा रीजन आपके पेट को कमजोर करेगा इसके बाद चीद स्ताइय योवा निया साधबकों के लक्षन होंगे योखी योओं के लक्षन के से होंदे करूं हो की चलनेने कि लिखने कि ये और मनुष्य के सरण में जैसे ही आप हिलिंग करते हो तो बिजली जैसा चमतका बिजली जैसे स्पूर्टी बिजली जैसा तेज बोलने में अभी भी पास साथ दस परसेंट इसे गिंपम बोलने का बोले चलो आप तो मिन पोलो दब्रा जाते हैं और कुछ यह से महापुरूस होते हैं मुझे अच्छा सब तो बोलने का आउसर मिला चलो मैं तुरन तयार हूं तो खास खास शरीर के अंदर ओजस को बढ़ाना है बक्तामर मंत्र से पोस्टिक आहारों से पोस्टिक बोजलों से साथ साथ मैं जितने भी वड़ी ले मैंने बीच में भी आवान किया था जिनकी उमर पचास साल की हो चुकिये जिनकी उमर साथ साल की हो चुकिये कल मैं आपको फोटो बताऊंगा एक 55 साल का व्यटी जिनोंने लगा अतार 3 साल तक एसी ऐसी विशिश्ट तम प्रयोग की और 800 से ज्यादा लोगों को जाइन गर्बसंस्क्रण से बच्चा हो गया है पुत्रा और पुत्री भक्टा मर्ग इनने के साथ साथ में यदि जाइन सासन की आप सेवा करना चाहते हैं कितने भी वड़ी लोग है उनको खास-खास गर्बसंस्क्रण सिखना चाहिए अपने दोष में पडोस में स्वजन में जो जो भी लोग लंबे सबई से आई वीयक करा रहे आई एक चरार है दवाओ के भटे खा रहे उसको किसे मंत्र विग्नान से उनको कैसे वनस्पति सास्त्र से उनको कैसे आप चनुबाउं से हर रिखी के घर में उत्तम संस्कारिक बेटे बेटीयों का जन्म हो हमारी जो जो भी पारिवारिक समस्या हैं महिलाओं की काफी सारी समस्या हैं आप बक्टामर हिलर बन चुके हैं तो छोटी-छोटे-छोटे-छोटे इसे राजमार का पता ही है कि कई सारे जीवन के अंदर आप उस नमा वातावरण का निर्मान कर सकते हों। दामपत्य जीवन का जो सूप है उसका निर्माण करना है हमारे सबसे बड़ी चीज के बहार को हम विजय को प्राप्ट कर सकेंगे लेकिन भीतर के अंदर जो सत्रू चुप़े हुए हैं काम ग्रोध लोग मान माया इसा उनके उपर खास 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 प्रत्य भक्तामर हीलरों को काम करना है एक चोटी सी वीडियो आपको बनानी है कि क्या खाए क्या न खाए फागण चुमासी चली गई कितने सारे लोगों को अभी पता नहीं है का मैं भाजी पालों खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए राइपूट खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए तो जैनी का सबी लोग अपनी यूट्यूग चैनल बनाई है और इसे चोटी-चोटी इंफरमेशन दुनिया में ऐसे लाकों नोग है कि जिनके पास अभी तक हमारा ये छोटा-छोटा गनान नहीं पहुचा है और इसके बाद हमारी सब्यता के अंदर क्या-क्या इसी नेगेटी चीजे हैं उनको भी खुल कर बोले खाली अच्छी-ची मलाई तारी करना जो कलंकी चीजे है आज भी चारो तरफ गरवबाद हो रहे हैं चारो तरफ एसे कड़ी घटना हैं उनको भी आप खुल कर बोले और उसका क्या रास है तो हम हमारा समाज हम हमारा देश हम हमारा राष्ट की सेवा करना चाहते हैं तो इसे कलंकी दूसरनों को हमारे परिवार में से और समाज में से दूर करने का कारिया सभी बक्तामर हीलरों को करना पड़ेगा इसके बाद जो हमारी भावना है कि मरने के बाद हमारा क्या जहां पर हमें जाना है महामिदेग श्यत्रव के अंदर विराजमांसी मंतर स्वामी भगवान का मंगल कारी जन्म कल्याड़क और वो महामिदेग श्यत्रव विराजमांसी मंतर स्वामी जी भगवान को हमें इसी प्रातना करेंगे बंदना करेंगे हमने इतनी बार वक्तामर क तो हमें अगला जन्म आपके पास ही प्राप्त करना है जितने भी वड़ी लोग है उन सभी लोगों को आत्म समाधी परिवार जैसे ही पता चले कोई विक्ति करोना में हैं कोई विक्ति विमार हैं उनको सन्लेख ना की वीदी वह सिराने की विदी है क्या कोन में कराई है सारे पुन्यका जो प्राइस सीट यह सारे बापों का जो त्याग का संकल्प है यह सारी जिवाप चीजे करोगे तब आपके जो हिली का फावर एक्स्ट्रा लेवल तक आगे पड़ेगा हम गट्या केस किसे जीए इस्वर कौन है कहां है किसा है क्या धर्म है क्या धर्म है हसी खुशी का जीवन पक्टामर और इस सारे टोपी के ऊपर आप सभी लोगों को ध्यान से ग्यान यह सारी आज का जो हमारा मुख्य टोपी के गिनान से ध्यान और ध्यान से ग्यान तो कैसे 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 आप सारी चीजों को समझ रहे हैं कैसे कैसे पुत्र पिता का सबंद मदूर बना रहे हो कैसे मा और बेटी के सबंद मदूर बना रहे हो और वो सारी चीज़ा को करने करते करते वसी करण की सिद्धी क्या है हमें दुनिया बर में और किसी से वसी करण नहीं करना है लेकिन मेरे परिवार के अंदर मिठी में सब को भुए सू मिठी में सब को भुए सू में मेरे परिवार को अमाब प्रेम कर रहा हूं मेरा परिवार मुझे अमाब प्रेम कर रहा है और ती एक नया वीडियो को आप देखिए करमयोग यानि खाना बना के खाना बनाई घर की साफ सफाई करते हो तो बराबर दम लगा के साफ सफाई किजिए और आज मैं आपको एक रशना प्रेता हूं आपको भी जैसे इकलास खतम होजा अपने घर में जाकर के सबसे पहले कंपास तोटल कितने जाडू है फिर से आपके घर में टोटल कितने जाडू है जिससे सफाई करते हो जाडू पोचा और वो कौन सी दिशा में आपने रखे हुए है फिर से आपके घर में टोटल कितने जाडू है और वो कौन सी दिशा में रखे हुए है वो जाडू से कितना जबर विद्या है संतेरस के दिन जाडू को लेने का बहुत बड़ा प्रभाव होता है कल मैं आपको बताऊंगा कि आपके घर में कौन सी दिसा में जाडू है और इसके लिए कौन-कौन कैसी आपकी लाइव में रुकावटा रही है तो हम लोग सभी लोग करेंगे रोज पड़ेंगे रोज रिवीजन करेंगे रोज वाध्याई करेंगे और एक आपको सबसे बड़ी बात बता दूँ अभी नहीए विशस्तानक पद में एक इसा पद बताया है कि अभी नहीं विए अभी से आप सभी लोग को तैयारी कर लेनी है नौरा धरी को रोज साम को पांश20.5 Mensah क ref mash घर के अंगर संगीत बच्ते दोल बच्टे नगारा बच्ते तो रापी सारी नकारात्रुक्र.. एनर्जी अठाम हो जाती है और जैसे अस्टांग योग है जैसे से आगे बढ़ते जाओ तो आपको धरना करनी है जान करनी है समादी लगाना है अमावस्या से आए पूरे मेने में ये इंदिया देंदिया चाहिं मैने सबदी सुदारी मैंने घर के भावे किए घर का निकाला बहुत सारे गेस सला है तुर बहुत सारे भार से आप दूर हो जा गे रिलेक्ष हो जाओगे आत्मा भी बहुत प्रसनों हो जाएगा और ये जो मिच्छा मिदुप्रम की जो ध्वनी है पूरा दिन जे में जीवा विराहिया तस्ता मिच्छा मिदुकडम जे में जीवा विराहिया चिंताओं से छुटकाराओं का राजमार्ग ये महामंगलकारी विदान है और मधूरता और सबंदों के अंदर मधूरता यही ये मिच्छा मिदुकडम के द्वनी से निर्मान होता प्रतिगना को योग निर्मान का प्रारंब हो चुका है बक्टामर योग और यूग निर्मान का जिसके एक चोटी सी घटना गटिक होथी है और हजारों लोगों के भाव निर्मानों जादे खल खाली चिगना में ने संकल्ब लिया कि मुझे एक अजार बक्टामर इलर बनाने है नए और आज दाइसों से भी ज़्यादा लोगों का रजिस्ट्रेशन हो गया आप अपने कारे का संकल्ब करो खाली कि मुझे इस चित के लिए काम करना है मुझे खास करके बक्टामर की जो गुन गरिमा है वक्टामर की गुन गरिमा मुझे विश्व के पटल तक लेकर जानी है और खास करके नवरातरी के नौ दिन तक मंत्रों का यगना कीजिए आपको हवन करना आता है को छोटे से मिट्टी का कोडिया लेने चे उसमें कंटे डाल करके लोग डाल करके कपु पुजाजी ने सिखाया दुनिया का सर्वस्रेश्ट आद्य सक्टियों का विशिष्ट सक्टियों का मंत्र है ओम रीम नमहा सत्ताइस बार बोलते रहे हैं थोड़े से कमर काकड़ी डालिए लोग डालिए अवन सामगरी डालिए यगना की जो महिमा है यगना से बुड़ा कम से कम नवकार सी करो कम से कम कम से कम आप चोव्यार करो चोव्यार नहीं कर सकते तो दिव्यार करो दिव्यार करो दिव्यार करो नहीं कर सकते हो तो हमारे गुर्दियों चंद्र से करमा से भी बता रहे हैं आपको रात को खाना पड़ता है खाईए बुप्त में खाईए र खाना खाओ दिन में पचास बार हिलिंग का आपको बढ़ाना है एक चुर्णा को कि मैं जितने भी पर खाना खाने बेटूंगा पानी पिने बेटूंगा पहले नवकार मंदुर बोलूंगा पानी पिनूंगा वापस नवकार मुट्टी सेम का पचक खान करता है 15 उपास का ल स्रमन दायक बहुत बड़ा संकट आ चुका है और उस संकट के अंदर भक्टामर ही हमारी रख्षा करेगा श्री समन संगस्य सांतिर बहुत दूग आप सभी के अंदर सीधा भक्टामर की उर्जा है इसलिए अभी तक वो टेंसन तनाव आपके आसकास कहीं पर नहीं आया है लेकिर हमारा दायक बनता है जो सादू बगवानें जो हमारे सादूजी बगवानें जो हमारे राजनेटा है जो सासंं के सेवा का है स्रमन संगस्य सांतिर बहुदू जन पदानम सांतिर बहुदू रोज सुभा में 47 गाता पेले नंबर की गाता पूरे सविश्व के सभी जीवों को सर्वता सवसुकी थाओ पाप ना कोई आचरो रागद्वेशती मुक्त थाइने मुक्ति सुकसाओ जगवाओ कम से कम एक गाठा तो कितने भी करोना अधी अलग-अलब रकार के रोगों से पीडित है पूरे विश्व के सभी सभा व्यक्ति स्वस्त हो चुके हैं एही भावना से दिरे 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 इस ग्नान यग्म को आप विश्व तक लेके जा सकते हूं इस ग्नान यग्म पर सर्वस्रेष्ट पुन्या कुंसा है तो कि धर्मा प्रचार करना जिनान दान ही महादानम आप दूसरे को कोई छोटी सीच सिखाते हो और उसके जीवन में लंबे समय से रुपी हुई समस्या एदि दूर हो रही है तो इससे बढ़कर जगत में कोई पुन्या नहीं है और इससे बढ़कर जगत में कोई दान नहीं है तो इस दान की भावदारा को आगे बढ़ते हुए चारो तरब आसुरिता पाग भिरोता नकारतमाक्टा पूर जोस से बढ़ रही है और उनके बीच में आप जैसे महापुरूस दिव्यता को भव्यता को पवित्रता को बक्तामर को नमस्कार महमंत्रों को उवसक करम को ऐसे फिलाईए ऐसे फिलाईए मेहनत करनी पड़ेगी ल वक्टामर और असूर्दा का महायक्रिया है एक दिन आप सभी का अथाग प्रयाग्ण से अथाग साधना से चारो तरफ जैन्सासन का पवित्रदा का भक्ती का और महामंगलकारी पुन्य का जै विजैयसो गाता हम सभी लोग साथ में मिलकल के ले रहा हैं खुलते भी उपासन सब्सक्राइब को परेंगे सब कुछ करेंगे और साम को वक्टामर बक्ती की गुंज जो प्रकार से हमारे 24 कंटों में गुंज को लए रहा है उसी साधना करते करते सभी लोग हाधे से बढ़ाबर पांच पर आखो से बराबर बंद करते हुए पूरे कमर से रटार बेठना है आपके साथ में आपके सारे उपसर गदूर हो सारी दिव्य सत्विया मंगल अकलाणा आवासम, मंगल अकलाणा आवासम की भावदारा के साथ, आप आपके लिए, आपके परिवार के लिए, शनेही स्वजन के लिए, जिसको भी हिलिंग देना चाहते हो, बराबरियापर कपाल में उसको देख लीजिये, या तो अपने पास बार ये से गोल गोल राउंड और पास बार ये से आगे गत्तिक देना वसगहरं बासं बासं मन्दामिकं मगनमुकं विसहर वीसनिन्नासं मंदल तल्लान आवासं विसहर पुलींग मंदं कंटे दारे जो सया मणुओं तस्या गहरोगमारी तज्या राचंधि वसामं चित्टाउं दुरे मंतो तुझ्यपणामो विभावपलो होई नरदिरिये सुविजी वावंदिन दुक्तो गच्चंदूह समत्यलत्ये चिन्दामनिक वभायवपविये पावंदिय विकेनं जीवावर वरुणाणं यसंदूओ महायस बदि प्रनिपरेनहिय तादेव दिच्यपोहिं भवे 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 बाग सजीनचंद workshah जीवन में खुशिया आगई वहां से काम नहीं होगा आपके जीवन में थोड़ी सी भी कुशिया आई है उसको मुल्टिप्लाइब करना चाहते हो जो चीज आप बाटोगे वही चीज आप इलायत में आने वाली हैं तो कैसे कैसे आप बाट सकते हो हर चुटे-चुटे से करके थोड़ी से सब लोगों की जो प्रस्ना है वो प्रस्नों को लेकर के आज की भावदारा समाप्ट करेंगे प्राणाम जैजी नेंट्रा बोलो पाश्वनात भगवान की जै युगादी देव प्रथम तेर्थंकर आधिनात भगवान की जै आज की शुरूत हम सब की प्रेट आधिनात भगवान की एक छोटी सी स्तूती से करना चाहूंगी तो दोनों हाथों को जोडते हुए मेरे साथ साथ वोस्तूती भी आप सब मन में बोली शत्रूईजय मननन रुषब जिनन्द दयार मारू देवाननन वन्दन करू प्रण कार एती रथ जानी कूर्वन वानु वार आधिश्वर आव्या जानी लाब अपार बहुत-बहुत बहुत अच्छी अच्छी अलग-अलग बातों को समझते हुए जीवन के अंदर बसाते हुए हमारे अंदर पर्मात्पा भक्ति को और ज़्यदा मजबूत करते हुए जीवन में जब हम वक्तामर की नईया में बैठे हैं जब बक्तामर महामंत्र बक्तामर महस्तोत्र हमारा जीवन का आधार बन चुका है अब इस टैंग पर एक और एड़ान की जो शाश्वता मंत्र है ऐसा महामंत्र है नमस्कार मंत्र और नमस्कार महामंत्र की भावधारा नमस्कार महामंत्र के बारे में तो कितना बोले उतना कम परंतु जब बकतामर माहामंत्र के उच्चा राओं के साथ, जब हम नमस्कार माहमंत्र को एड़ान करते हैं, जब हम उस एनरजी को, पंच परमेश्टे की दीवियो उर्जा को जब हम हमारे अंदर बसाते हैं. तो मान्तु सुरिश्वर जी ने ही नवकार सार्थवरण के अंदर एक स्तवन है नवकार सार्थवरण और उसके अंदर जो पंच परमेश्की का स्वरूप बताया है वो मैं आज जरूर बताना चाहूंगी कि मान्तु सुरिश्वर जी एक ऐसे परम आचाहाड़िया ऐसे हमारे परम उपकारी गुरुदेव गुरुदख्वन की जिनोंने हमारे जिवन में जंशाषन के उपर हर एक जीव के उपर भक्तामर महास्तोत्र जैसा उन्मत और उच्च काव्य हूच्च स्तोत्र और मंत्रा का राजया ऐसा स्तोत्र बना के ऐसा महा मंत्र बना के उपकार किया है और वोही मांतिन सुरिश्वर जी ने नवकर साथ में कहा है कि नमस्कार महा मंत्र का जब हम इसके साथ नमस्कार महा मंत्र की जब हम बक्ती करते हैं पंच परमेश्टी का जब हम ध्यान करते है तो अरिहंत भगवान की आराधना, श्री अरिहंत की आराधना हमें खेचरी पद्वी और मोक्षद आई हैं हम क्या बोलते हैं, डेवन से गुरु जी भी बोलते हुए आ रहे हैं, मैं भी बोलते हुए आ रही हूँ कि हमारा परम लक्ष्य क्या है, अब आप सब भी यही चीज सब को जब सिखा रहे हैं, सब को प्रेना कर रहे हैं तब आप लोग भी शायद यह लाइन बोलते ही हैं, I am sure तो हमारा परम लक्ष्य क्या है, कि हमें तीसरे भव में मोक्ष चाहिए और हमारे कर्मा जो मोक्ष प्राक्ति के अनुसंधान में आगे बढ़ते हैं, मोक्ष प्राक्ति करने के लिए हम जिस दगर के उपर आगे बढ़ते हैं, हमारी कर्म निर्जरा को करते करते, पंच परमेश्टि का शरना और दादा अधिनाथ का शरना लेते हमें मोक्ष पद तो जो अरहंत पद की आराधना है वो आराधना हमें खेचर पद्वी और मोक्ष देता है खेचरी मुद्रा अगर आपको पता हो तो हमारी जो जीब है उसको जब हम तालू से लगाते हैं मतलब तड़वे के उपर लगा देते हैं जीब को कोल्बी मेडिटेशन के दौरान तो जो जो एनर्जी का फ्लो है वो तेन ताइम ज्यादा हमें मिलता है रीजन इस हमारी जीब है जो जीवा है वो इंटर कनेक्टेड हो जाती है एनर्जी के साथ तो कोई भी मेडिटेशन के दौराम्यान आप अपनी जीब को मोड के तालू के उपर लगा दीजे आपको और ए परमात्मा की आराधना हमें त्रही की आराधना मैं, हमकी जो परमात्मा की आराधना कर रहे हैं वो युगा दी गए वैसे इनात्परमात्मा जिनकी ऊर्जण सच में आधना पहा अध्सदिक ofee और पावन उर्जा और उस उर्जा का जब हमारे उपर असर होता है उस उर्जा की प्राप्ति जब हमारे जीवन में होती है तो हमारा जीवन सच में नंदनवन बन जाता है तो हमारे जीवन में इस प्योरिती की उर्जा का त्रैलोग की वशीकरां की उर्जा यानि की मैं मेरे परिवार के साथ, मेरे आपके जनों के साथ, बहुत ही खुश हूँ, बहुत ही शान्त हूँ, और मेरी बात, सबसे पहली लेडिस का एक ये common question बहुत सारे फोन में आता है, सासुमा होती है तो बोलते हैं कि मेरी बहु मेरी बात नहीं सुनती है, मेरी बात मैं जब भी कुछ ब communication gap है, और communication gap से भी बड़ी चीज है कि कहीं हमारी वानी में कुछ ऐसी कचा शेय गई है, कुछ ऐसी खटा शेय गई है, जिसकी वज़े से हमारे घर के ही सदस्या हमें प्यार का वशिकरान नहीं कर पा रहे हैं, या फिर शायद हम वो प्यार का वशिकरान नहीं कर पा रहे है तो सिद्धपद की आराधना त्रैलोग की अवशिकरान और मुक्ष प्राक्ति देता है और हमें हमारे जीवन में उर्जा को पलिबूत करने के लिए हमारे सबंदों में मिठाश चाहिए चाहिए और चाहिए अगर हमारे सबंद ही बिग्रे हुए हैं तो हमारा मन कभी कोई भी काम करने में लगेगा नहीं हम किसी भी चीज़ को अपना 100% दे ही नहीं सकते हैं अगर हमारे अंदर हमारे दिल में या मन में कोई भार चिपा हुआ है तो इस फिलिंग्स हमारे अंदर दभी हुई है तो उस रिष्टे को कभे भी हम अपना 100% नहीं दे पाते हैं तो श्री सिद्ध भगवंत की आराधना करनी है आगे बढ़ते हुए इस तवन के अंदर मांतुन सुरिश्वर जी बता रहे हैं कि आचारिय भगवंतों की आराधना, आचारिय पद की आराधना हमें हर प्रकार के भई से मुक्त करवाती है सब्सक्त भई का नाशक तो हमारा परम्मंगलकारी नमस्कार महमंत्र ही है परन्तु जितने भी भई हमें सताते हैं किसी किसी को अपनी हेल्थ के लेके बहुत सारे चिंताएं रहती है बहुत सारा भई रहता है कि मैं बहुत बिमार हूँ, बहुत लोग फील करना हूँ, मुझे खुद को डिप्रेशन है, मुझे एंग्जाइटी है, मुझे मेरे परिवार की चिंता है, मुझे अपनी चिंता है, हो सकती है, स्वाबाविक्ष है, क्योंकि हम मनुश्य है, हम संसार में हैं, तो हमें कैसे करना है, चिंता करने के लिए भी एक राजमर्ग है, कि हमें चिंता को चिंतन स्वरूप में करना है, कि अगर कोई चिंता आई भी है, तो मैं क्या ऐसा चिंतन करूँ, कि जिसके माधियम से इस चिंता में से मैं मुक्त हो सकूँ, मैं किसी और को अगर रहा दिखा रहा ह कि वो उसको चिंतित करते हुए चिंतन मनन ध्यान करते हुए उस अपत्ति में से विपत्ति में से बाहर निकल सके। बक्ता मर की अलग-अलग गाताओं का जब हम हीलिंग लेते हैं या किसी को हम सजेस्ट करते हैं कि आप बारा नंबर की गाता कर लो आपके लिए बहुत पाइदेका रखे आपके घर में जो शादी ब्या का प्रसंग अटका हुआ है वो बारा नंबर की गाता से परिपोन होग हम बताते हैं कि आप 26 नंबर की गाता कर लो आपको लकलू पूरिय लक्ष्मी की प्राप्ती होगी तो गाता का जब हम बहुतिक मीनिंग बता रहे हैं जब इस चीज को बता रहे हैं तब अमारे अंदर भी अगर कोई भई चुपा हुआ है किसी भी प्रकार के भई से अगर हमें मुक्त हुना है चूटी-चूटी बातों की चिंता लगी रहती है ममी इसको सबसे जएदा चिंता होती है कि मेरा बच्चा पढ़ेगा कब लिखेगा कब सब कर लेगा और बच्चा बोलता है कि मुझे सब पता है ममी आप कोड़ा शान्ती रखो अब यह जो है ना अप तो तीलो आचारिय भगवंत को याद करना है तो आचारिय भगवंत की आराधना तमाम प्रकार के भई को स्तंवित करती है और दिर दिर नाश करती है तो उपादिय भगवंत की आराधना हमें हर प्रकार के लाभ देती है अब यह आप बोलोगे लाभ कैसा तो आपको चाहि कि आपके जीवन में हेल्थ बेस्ट हो जाए, वेल्थ बेस्ट हो जाए और यही हमारे गोल्स भी है लाइफ में, राइट, सो हर प्रकार का हर क्षेत्र के अंदर अगर हमें लाब चाहिए, तो वो लाब की प्राप्ति उपाध्याई भगवन्त की आराधना से होती है, और अं कभी ना कभी हो सके तो इसी जनम में और ना हो सके ना मेरे कर्मों में हो, तो हे भगवान, हे परमात्मा, हे युगादी देवादिनात भगवान ऐसा वर्दान दो कि रियल में मेरे कर्मों का ख्षय हो और मेरा जन्न सच में महाविदे क्षेत्र में हो, यह भावना हमें भा सविकार करना है तो ऐसे सर्व वीर्तिधारी सादूपद की आरादना करने से हर प्रकार के पापों का नाश होता है पाप कर्मों की निर्जारा होती है हर प्रकार का जो भी कुछ अगर नेगेटिव पावर्स हमाँपर काम कर रहे हैं तो वो सारे नेगेटिव पावर्स नमो लोए सव्वसाहुनम इस जाप से साधूपद की आराधना से दूर हो जाते हैं, कम हो जाते हैं तो अलग-अलग बातों को नवकर मंत्र के साथ सीखते हुए, जानते हुए, आज कुंडली के हिसाब से अगर हम नमस्कार महा मंत्र की साधना करें, आराधना करें, तो अमारी कुंडली में, अमारी जन्म कुंडली के अंदर कुछ ऐसे ग्रह है कि जो हमें बहुत से हमें वहाँ पर वो पावर जनुएट करना होता है पावर देना होता है ताकि जो ग्रह बीक है उसको भी पॉजिटिव एनरजी मिलना शुरू हो जाए तो ग्रह के साथ हम नमस्काय महामंत्र की आराधना उपासना कैसे करेंगे तो चंद्रग्रह और शुक्रग्रह के लिए पद है नमो अरिहन्तानम आप सब लिखना चाहें तो जरूर लिख लीजिए फिर बाद में आपके पास कुंडली आपकी है है तो आप अपनी कुंडली में देख सकते कि आपका कौनसा ग्रह बहुत पावर पुल है और कौनसा ग् नमस्कार महा मंत्र का पद नमो अरिहन्तानम तो सूर्य ग्रह और मंगल ग्रह ग्रहों के अधिपती सूर्य और वासुपुजय स्वामी भगवान की आराधना से मंगड हमारे जीवन के अंदर रियल में मंगलता प्रदान करते हैं तो ऐसा मंगल कारी मंगल ग्रह सूर्य और मंगडग्रह ओम्रिम नमो सिद्धानम पद की उपासना से आराधना से हमारे जीवन में सूर्य और मंगडग्रह को बल मिलता है खास बताना चाहंगी जिनको कुंडडी के अंदर बोला हुए कि आपकी मेरे जाटक रही है मांगलिक है आपकी कुंडडी तो आपको वासु पुजय स्वामी बगवान का आराधना के साथ-साथ नमो सिद्धानम नमो सिद्धानम नमो सिद्धानम का जाग खास करना है ताकि मंगडग्रह दीरे दीरे positive energy देना शुरू कर सके गुरु ग्रह और गुरु ग्रह के अधिपति दादा अधिनाथ, दादा अधिनाथ की बक्ति करने के साथ साथ, नमस्कार महा मंत्र के अंदर, नमो आयरियानम, नमो आयरियानम, ओमरिंश्रिम नमो आयरियानम ये भी बोल सकते हैं, या फिर सिंपली आप बोलिए नमो आयरिय नमो आयर्यानम मेरा गुरू ग्रह पावर्फुल हो रहा है। मेरे गुरू ग्रह को पॉजिटिव एनरजी मिल रही है। बुद्ध ग्रव विमलनात बगवान और विमलनात बगवान की आराधना करते करते पद का पद होने गिन्ना है नमो वज्जायानम नमो वज्जायानम के जाखम जितना ज्यादा करते हैं उतना हमारे जीवन में बुद्ध की शुद्ध बुद्धी आती है बुद्ध मतलब शुद्ध बुद्ध माने शुद्ध ये शब्दा आप नोटिस कर लीजे जिनका बुद्ध ग्रह बहुत अच्छा है उनके जीवन में शुद्धता उनके जीवन में पवित्रता और उनके जीवन में निर्मणता बहुत बहुत मिलेगी अब देखना नोटि की उपास्ता के लिए है नमों लोए सब्वसा हुनम जो जो भी कुंडडी के अंदर काल सर्प योग बन रहा है गुरू चांडार योग बन रहा है कहीं पर पित्रु दोश दिख रहा है हर एक के लिए शनी राहू और केतु का कोई भी ग्रहन दोश बन रहा है हर जगे पे एक अधिनात्र भगवान और भक्तामर की एनरजी से मैं अभी मंत्रित हो चुका हूं और मेरे जीवन में सचमेश तकाराजमक्त्या का वास है अब ये मानना है अनुबूत आपने कर चुके हैं मानना है ठानना है और जीवन बर टिका के रखना है तो नमों लोए सब्वसाहुन तो नमस्कार मामंत्र के साथ जब हम ग्रव की आराधना करते हैं तो जीवन के अंदर हमें बहुत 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 पॉजिटिव पावर्स मिलते हैं तो बहुत सारी बातों को आज करते हुए नमस्कार मामंत्र के साथ पुंडड़ी की आराधना और नमस्कार मामंत्र के साथ बक्तामर की बक्ती जीवन के अंदर हमें करती रहना है और कल हम बात करेंगे कि अलग-अलग प्रकार की माला और कौन सी दिशा में बैठ के कौन सी माला गिनने से जीवन के अंदर बहुत-बहुत-बहुत सकारात्मक्ता आती है सबसे बेस्ट माला में आज जरूर बता कि आप कोई भी मंत्र जाब कर रहे हैं सबसे बेस्ट माला मानी गई है सूतर की माला जो जनरली हम वाइट कलर की प्रिफर करते हैं और जिसके उपर मंत्र जाब करने से जीवन में असंख्य गुना कल मिलता है जैसे अनंत उर्जा के अंदर हमें इंपाइनेट एनरजी मिल रह जब हमें अनंत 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 परम शांति चाहिए हर मंत्र फली भूत ओ वैसे माला का पूरा विज्ञान निकुछ गुरुजी ने बहुत बार बताया हुआ है शिखाया हुआ है आप सबने अनुभूद भी किया है माला आपने दो तीन बार अभी मंत्रित भी करी है तो माला जब भी गिन रहे हैं वाइट कलर की खास प्रिपर करें और सूतर की माला को आपको गिनना है तो सभी मंत्रज आपको नवस्कार मां मंत्रज को खास आप सूतर की माला से गिनिये सब का परम हो, सब का मंगल हो, इसी भावना के साथ अंत में तुझा की प्रेणा, तो एक छोटी सी लाइन है, कि जो मेरा है वो जाएगा नहीं, और जो चला गया हो मेरा था ही नहीं, यह बहुत फेमस लाइन है, हम सब ने सुनी है, कि जे मारूचे ते जाए नहीं, और जे अ मुझे मिलेगा, यह न के न प्रकारेणा, I will get, and अगर कुछ चला गया है, तो वो कभी मेरा था ही नहीं, तो वो कुछ भी हाथ से चला जाता है, या कुछ भी हाथ में रह जाता है, दोनों परिस्किती में, हमारी स्किती क्या आगी, सतत अकंड, आनंद, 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 आ और कल सुबे, बहुत सारे लोग अनुष्ठान में भी जोने वाले हैं, I would really like to welcome you all, I invite you all, कि तीन दिन मैं भी कुछ चोटे-चोटे अनुष्ठान करवाने की चेश्टा कर रही हूं, गुरुजी के आशिरवात से, और चैन धर्म की, हमारे जो भी अधिष्ठायक देवी दे जोता है, सबकी बोलते हैं कि उर्जा को लेते हुए, आप सबको मैं जरूर इन्वाइट करना चाहूंगी, कल सुबे, सारे पाच को छोटा सा अनुष्ठान है, सरस्वती माता की सिद्धी का अनुष्ठान, तो जरूर आप Zoom ID के उपर भी जूड सकते हैं, और Facebook पेज है, मे बेजिए, जड़ी सान्दार, नमस्कार, महामंत्र की दिपी, यसो गाथा, पुजा बेन अपने स्वयोक्सम के हिसाफ से आप सबी को सिखा रहे हैं, लेकिन एक लाइन सबी लोग लिख लेजें कि जिनके पुन्य प्रबल होते हैं, जिनके पुन्य प्रबल होते हैं, वे मा तो माटी बन जाएगा अगले जो आपको 21 पॉइंट लिखा है वो फुन्य वुरुति के पॉइंट है पुन्य को जितना प्रबल बनाओगे मैंने मेरे दो ऐसे पावर्फुल गुरु थे एक गुरु अनेक विग्याओं के जान करते जो जिसको जैसा बोले वैसा हो जाता था है और एक गुरु एसा था जो जिन्तकी में मान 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 हमने भी दो चार बार भी उनकी आवास सुनी बिना बोले गुरु के लिए गौतम स्वामी जी भगवान आगी जो हमारा दूसरा स्प्रजब जुलाएमेने से स्टार्ट होगा तो यह 48 लोकों के नीचे 48 जो मंत्र नीचे जो एक एक लबदिया है गौतम स्वामी जी भगवान की 48 लबदिया है और एक एक लबदी का क्या प्रभाव है अभी जग तो हमने भक्तामर मंत्र का प्रभाव सुना है तो गुरु के थूक के अंदर लबदी होती है गुरु के आंखों के अंदर लबदी होती है ग गुरू गोविंद दोनों खड़े, काके लागो भाई, बलिहारी गुरु देव की, जिसे गुरू गोविंद दियो बताए. वक्तांबर का महिमात उप्रम्पार था, लेकिन आपको उजा कर करने का काम गुरू ने किया है. वक्तांबर बोलने वाले जो करोडों लोग है, ले कि ने स्वाद रफिय से भक्तामर का अद्वूब लाकों रुपया कर्चा करके मंदिर बनाए उनके गुरू जो बरसों से भक्तामर गिन रहे है वो स्वयम जो इसे भक्तामर की बहुत बड़ी साधिका है और ओविक्ती कुद मुझे फौन करके बोले कि मैं इतनी तनाव में ह मैं भक्तामर गोलती हूं तो मुझे भाव नहीं आता है पुरू जी मैं क्या करूं तो उन्होंने भक्तामर लान कर लिया है लेकिन भक्तामर को जीवन में उतारा नहीं है भक्ता को अमर बन जाना पड़ता है पूरा गिस जाना पड़ता है और ओ गिसने के लिए आपको सब सबसे पहले सहाय करेगी उनका नाम है कुल्देवी मैया की नहीं करोगे नवराती आपके पास आ रही है नवराती के नो दिन विशिष्ट प्रकार की भक्ति आराजना के अंदर हो सके तो सब लोगों ने बराबर अप्टी फोटो बराबर रेडिक कर दिया होगा बुल्देव सको तो चार चीर रोज माता जी को इतना थोड़ा सा पानी से स्नान कराना है बराबर लिख लिए क्या रोज नवराती के नो दिन मिदी करेंगे दुसरे नंबर के अंदर थोड़ा सा कुम-कुम माता जी को लगाना है थोड़ा सा अकसद दो दाने अकसद को लगाना है और आ रखठीजिए मेरा जल्दी जल्दी कुल्देवी मा की पुपा sorry मेरा घर ख जाए मुझे जल्दी जल्दी गाड़ी लेना है परमोर्शन करना है मिरे पेटे को dat करना है इस समय के अंदर जाक्रत रहती है पॉल के अंदर साय सेव पॉलम केला है अनार है जूड के जितने किसा कोई विश्वा के अंदर घर नहीं होगा जिन घर के अंदर जाडू नहीं होगी हर किसी की जरूरत जहां पर मनुश्य रहते हैं वहां पर गंदगी है और गंदगी को आप दूर करना चाहते हो तो जाडू अबस्यानिवारिय है आपने आपके घर में कौन सी दिसा में जाडू रखा है क्या आप सभी के लाइब एक्दम बड़ा पर बड़ा पर जे बहुत हो रही है या अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन के साथ में चल रही है क्योंकि जाडू ना घर की सबस्तिता करता है लेकिन बहुत सारी नकारात्मग एनर्जी को वह दूर करता है दन तेरस के दिन जाडू लेना बहुत-बहुत-बहुत सुप माना गया है और एक बात आप समझेना कि शास्त्रों के अंदर बहुत बड़े इस जगह के बताया हुआ है कि लक्षमी जी की बड़ी बहें जिनका नाम था जैस्टा अलग अलग प्रकार की जो करोड़ों देविया हैं जिसके अंदर जैस्टा नाम की देवी का आयूद अनेक करोड़ों तो बहुत सारी आपकी लाइब में रुकावाट एंटर्यू देने तो चले गए इंटर्यू में सिलेक्शन हो गया मकान देखने के लिए आगए बस तोकन देने वाला ही है और रूप गया तो इसी चूटी चूटी गलती हो कल हम विश्ट दूरूप से जानेंगे अभी सारे लम्सीपो आपको पड़नी चाहिये जितने भी जातक हैं उन्ससंपी को को चोटी-चोटी जितनी भी कहानिया है अभी इसमें जो भी महिला है जो अच्छी एंकर है जो कहानिया सुना सकती है एसे हुनार के ज़स्वी महिलाओं कि हम खोज के अंदर है क्योंकि भक्टामर सोत्र के ऊपर इसी चुम्बाल इस बहुत पावर्फुल स्टोरिया है एक-एक गाथा के अंदर जाड़ू कौन सी दिसा में रखनी चाहें वो तो आपको बताना है कल मैं आपको बताऊंगा कि आपने कौन सी दिसा में सही रखा है या गलत अभी सभी लोग को चेक करना है जैसे क्लास खतम हो जाए तो आज मुदा दूगाद आप सद बने और रिलेक्स रूप से आप आपकी पूरी जिन्दगी सांथी से जीप आए तो आज आपको सभी को बराबर कॉमेंट करना है लिखना है कल में इसका पूरा जो साइंस है क्यों आपकी लाइफ में जाड़ू के कारण दिक्कते आ सकती है क्यों जाड़ू को चिपा के र जो तीचार है तो उन जबी लोगों को खास करके भक्तामर की 48 जो कहानिया है वो खास करके बराब रेकॉर्ड करें उसकी विडियो बना सकते हैं और आगे आने वाले समय के अंदर हम जो भक्तामर की 48 गाथाओं की 48 series जिसमें भक्तामर के सत्य चमत्याच उबी शिखाने वा वुरुसब राशी वाले जितने भी जातक हैं वो गंबीर ग्रानवर्दक रहस्य इतियास के सबंदीत मुस्तग उसको पढ़ना बहुत अच्छा लगता है तो जिनकी भी वुरुसब राशी वाले उनको हिस्ट्री के बारे में जैन दर्म किता महान है जैन दर्म की क्या-क्या जैन दर्म के रिसर्ट से कितने लोगों को बैनी भी दुआ है भगवान ने पानी के अंदर कितने जीव बताए है तो उनको कर्मसाइद्य के उपर जो स्टडी है यदि वो इस विसर्ट के उपर अभ्यास करते हैं तो विसेश विसेश उनको रुची भी बढ़ती है और ला प्रेम, रोमास और कल्पना की बाते हैं मैना सुन्द्री और स्रिपाल राजा का प्रेम चेत्र मैना की अंदर जो ओली के अंदर आता है क्या जो बैक्ति को प्रेम करना भी सीखना है कि पत्ति को कितना प्रेम करें जिनकी अनेक पत्नियों होते हुए भी एक भी पत्ति नार पार का शरीत्रा रहें तो जितने भी खास करके कंजा राश जितने वी एक प्रेम की रोमांस की अच्छे ओ ज्यादा जितना ज़्दा पढ़ते जाते हैं तो कन्यारासी वाले दिया आपके बच्चे है तो राइटर बन सकते हैं लेखक बन सकते हैं उन लोगों को खास करके मणी बद्रह चालीसा का पाट करना चाहिए मणी बद्रह जी के ओपर गीते लिखना चाहिए हमारे में बहुत सारे अच्चे-चे कवी है खास करके भक्तामर का ये चात्रमा से और लोगों के रोंग रोंग में घुमें भक्तामर का पाट घुमें उनके लिए आप गीत बनाईए कवीता बनाईए चोटी-चोटी हैं हैं पुड़ा सा समय निकाल के जरूर पढ़ते हैं उनको खास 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 आदिनाद्ध भगवान की चाली साहा और अधिनाद्ध भगवान की चुंबालिस कहानिया खास पढ़नी चाहिए सीरासी वाले जितने भी जाता कुष्टके तो जरूरी हो तो ही पड़ते हैं सीरासी वाले जार्मिक पुष्टक भी जरूरी हों की तो ही पड़ेंगे तो उनके लिए आज आपको यह चाहते हो कि मेरे अनंत करवों का फटा-फट भुका हो जाए ऐसा कोई रामवान इलाज ब बताया है चीर संचिय पावपनासनी बवसय सहसा महाणिये चोवीस जिन विनगय कहाई बोलन तुमें दिया वंदीता सुत्र जो है हम जब प्रतिकमन करते हैं देवसे प्रतिकमन लाई प्रतिकमन उसके अंदर बताया है कि करोड़ों भगों के पाक अभी हमको हमारे यह अगले करनों में हुई है तो उनको सटाक करके तोड़ना है तो क्या करें तो कि आपको कोई भी एक भगवान लेना है और उस भगवान का चीर संचिय पावपनासनी लंबे समय से आपने करोड़ों बहु के पाक किये हैं और सटाक करके उसको जना देना है तो कोई भी ए तिर्दंगर भगवान का चरित्र सुनाते हो बावा सया सासर महनिये करोडों भवों के पाप थोड़े बहुत भी पचीस जार पचास जार लाख रुपे एकटा हो जाए जीवन में संकल्ब करना लाल नहीरी के पहने परने की मेरे संकल्ब उसमें लिखना कि मुझे जो इस्ट में गभाजवत कठा होती है तो खास करके सिहर आसी वाले सबी Univers 6 ऑफ-वाले मत्यंसों पुष्क के पढड़ने । सम सब्सांब करना पढ़ता है व्युक् Carrya वाले बंदम स्कृच्ट के पढद सके में उनको पारतसुरा को उरिब और पद्मावती माता के सत्य चमतकार ये वो इस टोपिक में पढ़ना सरू करें तो कंटिनुटी उनकी रहेगी और लाग भी होगा तुला रासी वाले जितने भी जातक हैं अपने मन के इसाफ से इच्छा हो तो पढ़ लिया अपने मन के इसाफ से पढ़ते हैं मन नहीं करा तो उसका कोछ कोएंगे भी नहीं उनको खास करके नवक रहा उसमेभी सनी देव की उपासना सुर्य पुत्र सनी देव की आप उपासना ये मैं इसके लिए कह रहा हूँ कि आपके बच्चों का केरियर नकी करने का समय आ चुका है सरस्वति साधना जब हम करेंगे तो उसके अंदर आपका क्रीकेटर बने जांगे तो चुको प्संदीता ईकार्शय में लेकिन काम और पारिवारिक समस्या के कारण वो पड़ नहीं पाते हैं, फक्टामर के अर्थ का अभ्यास करें, सभी लोगों को मैं इतना बताना चाहता हूँ कि जिन्तगी में आप सफल बनना चाहते हो, तो जितने भी सुत्रा आपको आतेों, कम से कम कम से कम कम से कम पुझा कि कल सिर्फ क्लास के अंदर नणो कार मंट्र का जो और द द नौर मंत्र की जो में ह हैं श कर दो को डीप हो इस विइश्व की परम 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 जो सक्टिया उनको आप नमंद करे और ऑपरम सक्किया आपकी भीतर में आने के लिए तैया रहे तो जित्ने भी आपको सुत्र आ रहे जितना भी आप धर्म बोलते हो उन lodge का यूझा कम से इसी प्रकार से अरिहंत कौन है आपके दरोगर पे आपके संज के अंदर मुलाएं दिव्यता क्या है भव्यता क्या है मेरे कुटे चंद्र सब्सक्राइब आप जान लो ना पिर केशर की कटोरी में इसे ले करो एक पर्स करो 500 वोल्ड का जट्का लग जाए पेटा काफी समय से जब अमेरिक अमेरिका से वह आता हो और माघ को पता चले कि मेरा बेटा चार बजे फ्लाइट से उतरने वाला है माता साड़े चीन बजे चली जाएगी कई बर्सों से मेरा बेटा आने वाला है और जैसे बेटा वह आएगा इसको चूम लेगा दो में पांच में दस में जब तक उसका जी नहीं भरेगा तोगि वो मां और बेटे का टोगे वो ही प्रेम एक बालळक और भगवान में में और मेरे भगवान में निर्मार करता है कि आप सच्चे साधक और भगवान को देख करके आपके आख में से 81 बार भी आच्शू नहीं गिरते हैं तो अभी भी आपकी साधना कच्जी है अभी भी और डीपली साधना इतने करुणावान इतने खुपावान आप इस धर्ती के सर्वस्रेश पर देखती हो आपके पास हाथ पाग नाक पर कपड़े पेशे सब कुछ है और वो सब कुछ वो मात्रा इस्वर की कुपास है अभी महिने में जयाते हो और आप में आसु ना ऊई और प्रेम को बढ़ाना परेगा अनंत अनन्त बुम्न्य को आपने कटिक किये हैं तब आप जैन बने हैं और इसे परमतारक परमात्मा हमें मिलें तो आखरी बात भक्तामर का अभ्यास करना है धनूराशी वाले जितने भी जादकी युवा होते तब तो बहुत पढ़ते हैं गिनान की रहस्य में पुष्टके लेकिन उमर जैसे बढ़ती जाती है धीरे धीरे पुष्टके पढ़ना कर दे एक बात समद लेना किताबे हमारी एनरजी का स्रोत है हज्जारो किताब कभी आप अमदाबद आओगे पूरे-पूरे कबाट मेरे भरे हुए है कुझा बेन के घर पे भी आप ओपीस पे जाओगे कितनी पुष्टक है यह हम जो आपको बता र आप उतनी पुष्टके पढ़ने के लिए बेठो तो आपका अधा जीवन निकल जाए तो सारा बेश्ट क्रीम हम आपको सिखा रहे हैं तो किताब एको खास खास पढ़िए मकर राशी वाले सभी जातकों को खास करके अपने विशाई की ही किताब वो पढ़ेंगे अपने के अलावा उनको वीडियो देखना और टीवी देखना ज्यादा पसंद है तो मकर राशी वाले जब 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 भी टाइम मिले खास अधिनाद भगवान की चालीसा है वो पक्की करें अधिनाद भगवान की चालीसा पढ़े सुने गाए गुर्पुनाए और कुम्ब राशी अधिनाद भगवान का अभिनाद स्वामी हम छे महिने की पूरा वाचना सपन का पूरा आयोजन प्रकुरुती देखो जोड़ा से सपोर्ट कर दे अज्जारों लाबारती तैयार बेटें गुरुजी कहीं पर भी अमको लाग दो हमारी लक्ष्पी को मुन्य लक्ष्पी ब पर देखो जब भी मोका मिले समय का सब्वियों पर दीजिए तो खास करके गुंबरासी वाले पहले से यादिनाद भगवान अजित्ताद भगवान संभुनाद भगवान उनका चरीत पर पढ़ना है और अंती मिन दासी वाले जितने भी जातक है उस तक उटो ज्यादा ने रएद्ध माता की भक्ती करते करते एक लाइन आप लीख लीजिए बुद्धौ के आनंद में पुद्धव के आनंद में चिपा है जीवन का सवर्ग च्थ मा ज्यादा पड़ोगे पड़ेगा जिंसासन पड़े आप गदर्पर उसा निर्भार हो जाएगा परिवार मे रास्ता मिकालने की द्रश्टी आ जाएगी, आपके मार की दर्शन से कई सारे लोगों के, कभी-कभी लगता है कोई बोलता है और काम हो जाता है, तो दिव्य सक्ति आप सभी के अंदर है, और उस सक्ति को उजागर करने का काम, शैन अनुष्टान कर रहा है, अक्ता हम रिलिं का शरना लेते हुए, अरिहन्त सहारा मेरा है, अरिहन्त सहारा मेरा है, अब और सहारा कोई नहीं, अब और सहारा कोई नहीं तीसी दसहारा मेरा है अब और सहारा कोई नहीं अब और सहारा कोई नहीं आचार सहारा मेरा है अब और सहारा कोई नहीं अब और सहारा कोई नहीं उपाद्या ये सहारा मेरा है अब और सहारा कोई नहीं सर्वसादू सहारा मेरा है सर्वसादू सहारा मेरा है अब और सहारा कोई नहीं जैना दर्म सहारा मेरा है जैना भर्म सहारा मेरा है अब और सहारा कोई नहीं अब और सहारा कोई नहीं परिहंत सहारा मेरा है आपके परिख्टामर की भक्ति करते रहे अपने परिवारों का खुद थ्यान लगते हुए जो जोब बीची अच्छी लगती है वह ज्यादा ज्यादा लोगों को बाढ़ते बाते जो बंबाई से हैं, जो जो भी लोग भक्तामर रिलिंग सिखना आपके परीजित में बाकी रे गए हैं, वो सबी लोग हमारे जिगना बेन का संपर करते हुए, तेरा तारिक से जो विश्चिस्टम महायकनिया भक्तामर भक्ति का स्टार्ट हो रहा है, एक एक व्यक्ति की प् उनके चेरे पर जो खुशी आएगी, उनसे मेरा भी कल्यानों और उनका भी कल्यानों, तो इसी भावदारा से मोबाईल उनिश्टिव के माध्यम से बहुत सारे वीडियो हमारे पड़े हुए हैं, किसी एक व्यक्ति का भी भला होगा, जिसमें हमें भी थोड़ा पुन्य मि से हम साधना स्टार्ट करेंगे, पीच में जित्मकोल भी और भी पढ़ना है, पुजा बेन भी एक बहुत सुंदर आराधना कराने वाली है, तो उनमें भी सभी लोग बराबर जोड़ करके अपने आत्मा का कल्यान करें, यही भावदारा के साथ पर प्राणाम साथ चहांएट